हालो स्टूडेंट्स वेलकम हेया अर्यागेन उनमाई चैनल जानकरे हित मैं सेल्फ हित अभिलाशी श्यार्मा तोडिलेगी अकाउंट्स दे फिर्ट दे विच मैं लगातार वीडियो बनाखे अर्लाइन स्टूडी दे दुवारा अकाउंट्स दे अकम स्पेशली प्लस वन दे बच्यां दे लिए असान करंदी को कोशिश उसे कोड़ी दे विच अतौडिनाल में आज ए थर्टीन इस हैडिंग दे अंडर तेरी वी वीडियो लेकिया है जिसने विच पूरा तेरां देनाल कुछ कम और असान होने वाला है जे कर किसी दा कोई कंसा और ना इस तो पहला वालियां एंट्रीज देखने आने बेसी कॉंसेट्स देखने ने था यह वन तो लिखे ट्वैलों तक दियां वीडियो मेरे इस चैनल दे उते ने तुस यह उन्नों देख सकते हों ते आ ता उस प्रेशिंच की करने इस तो इनावा चैरिटी गुर से रूप दे वीच चैरिटी देनी है डोनेशन देनी है कैस्टे रूप चैरिटी देनी है इने रिगार्णि तो देनाल एंट्रीज ने लेट्स मूवएड विद्मी परफॉर्माट उसी सारे जान चुकियां कि उसी बहुत अग्ये निकल आया है थेर्मी वीडियो देवीच तो अडिनाल कुछ स्पेसिफिक एंट्रीज ने इस तो इलावा में बार बार हर वीडियो देवीच इस गल देते जोर देता है के ना रूल्स नो जुरूर समझो एस सदा मॉडरन टेक्नीक का एक्वेशन बेस्ट मेरे चैनल दे होते डिफरेंट वीडियो ने जिना नों तुसी देख सकते हूं रूल्स ऑफ डवल एंट्री सिस्टम इदे बारे तो अन में वीडियो पाई आने उननों जुरूर चेक करो मैं अगल बार बार कह रहे हैं नेक्स्ट आओ अस दापिक जो शुरू कर दे हैं ओ साथी जो फॉर्स ट्रांजक्शन असी सिखन जा रहे हैं आप डिसकाउंट we should know about there are two type of discount in a business one can be a trade discount which is I have written here as TD जिस्टम मैं TD देना लेते शोग किता है then second one is the cash discount which we can write down as CD just for our own information साथे वस्ते हैं सिरफ कि TD जा CD लिखना है जा trade discount जा cash discount for your client information एसे channel दे होते A6 दे होते मैं trade discount ते cash discount नो specifically detail दे वीच explain गेता है तुसी ओनों भी check कर सकते हो आओ जल्दी जल्दी फिर भी आपना एक वारी review मारी ये trade discount की है The concession given by seller to buyer at least price or MRP maximum retail price is termed as trade discount मतलब जो साथा list price देता हुए है customers दे वास्ते जा MRP maximum retail price जो वस्तों आदे उपर mention कीता हुए उसते उपर जो concession seller दुवारा विक्रेता दुवारा खृदन वाले नो दीता जानदा है क्यों दीता जानदा है Just to lure him क्यों दे वलो अकर्शित होवे ते जादा चीजां क्रेदे To increase the sale sale नो वदान दे ले trade discount देता जानदा है It is not recorded in books केडियां books especially जो original entry books ने journal दे लैजर दे विच्च या इस्तों में वाद असी लैजर तो बाद trial balance बनाने है और थे trade discount नो नहीं शोग किता जानदा इस तों इलावा एक गलतियान रखे जोड़ी मैं basic गल कहना चानना है कि फिर journal दे लैजर की शोग कर दें जो दो की transaction है Transaction is recorded only on the net amount trade discount नो deduct करन तो बाद minus करन तो बाद जो net amount बाद जन्द है उस amount related transaction नो ही शोग कर दें एक गलतियान रखें फिर मैं कहा रहा है कि की सब्स्ट्री की साड़रा trade discount है एक बुक्स दे विच किते भी शोग नहीं हुंदा जेकर कदे information लेनी पैजे कि किस customer नो किस rate नाल चीज जा वेचियां सी यास जिडिया सब्स्ट्री बुक्स ने जिदा आसी आनवले समय दे वीचे chapters करांगे content नो discuss करांगे उत्ते असी गल करांगे एक basic transaction दे रूप दे वीचों से trade discount नो सिर्फ on record रखन वास्ते कि customer दे regarding information रहे किडी वस्तु किस discount है वेचिसी उत्ते आसी शोग कर दें जस्ट तो उन्हों याद होएका trade discount होजे कर समझना है वड़े वड़े शोरूम अजकल दा रिवास जाल रहे है वी सेल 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 ते customer बड़े अट्रेक्ट हों देने सेल होगी वी वो सेल ही trade discount है असल जड़ा customer नो अट्रेक्ट करने ली होंता है क्यों वाद तो वाद सेल वड़ा सकना अपनी आओ एक एक्जांपल लेके चाल दें है एक्जांपल की है goods sold to kamal of rupees 10,000 at 10% trade discount kamal नो 10,000 दी चीज़ां वेचनी आने MRP जिसदा 10,000 है ते 10% trade discount trade discount 10% की में calculate करने जो दा MRP 10,000 multiplied by 10 divided by 100 मतलब 10% कर लेने तो उसी 10th कर चुके हो बचे तो उनों सारे नों आंदा I know this फिर भी बस इसनों बकड़ो वसी ये ट्रांजेक्शन नों हजार दी दिखान वाले हैं भी हुन ट्रांजेक्शन देवीची effect किश्चे देबे इस सब्सक्रा नॉर्मल सेल ट्रांजेक्शन सेल्स दी एंट्री आसी जान नहीं है पहला सानू पता है kamal है जो और receiver है goods प्रापत करन वाला है कमल दा अकाउंट सी debit करता ते सेल आई नौ तुसी भी जानने हो के सेल goods नू भी लाओं कर दिया है goods रियल अकाउंट जान देने what goes out जो जान दियाने अनूं उसी की करता ने credit उस अकाउंट नो credit कर देया जो going out इस concept देनाल सबंदत हो वे उस ट्रांज sales and sales regarding entries दी कमल's account debit to sales account 9000-9000 being goods sold to Kamal at 10% trade discount एथि आसी शो कर लिया एक था कि 10% trade discount है जस्ट फर information सेख समझ ला गया कि देखो 10,000 ती क्यां goods लिए 9000 दे वीचे सेल करती है that is trade discount next एक और एक्जामपल लने है trade discount सिर्फ sales क्यों purchase दे वीचे भी हो सकता है साथ लेकुल trade discount क्यों जेकर असी कदे business ने कोई चीज सेल कीती है तो purchase भी कीती हो सकती है जो तो purchase कर दे हैं ता तो trade discount सानुक प्रापत हो सकता है मिल सकता है for example example लने goods purchased from महिंदर महिंदर तो goods purchase कीती है of the list price of 9,000 जो लिस्ट दे वीच प्राइस दिता विया सी MRP 9000 सी at 20% rate discount 20% rate discount है आप हुन पहला net amount that is working note वह 10th level तक असी वह rough work दे विच not टेर कर दे सी ना calculationally specifically mathematics दे विच अकाउंट से विच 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 साइड बाइस तरह working note दिखाने ने जिते जरूरी है तो जिते सानु calculation specifically करनी पह रही है जदों के उते exactly वह सेम amount ना दीता विया हो दी टोटल लिस्ट प्राइस केंने जो MRP है वह 9000 थैन पर सानु 20% रेट डिस्काउंट ट्रेट डिस्काउंट कैल्कुलेट किता 9000 थे 20% यह घागया 1800 था नेट परचेज की ने दी पहिच वश्तवां खरी दियां भी 9000 दे विच वह सी 1800 – माइनस की थे 7200 रूपी दा शनू न net purchase भाई yes that is the case of trade discount in case of purchase एंची की बान की सहनु बता है purchase means goods आ रही हाने what comes in debit goods purchase account goods नूरी पर्जेंट कर दा है purchase is account debit 7200 and to Mahindr's account Mahindr is the giver जिस्तु आशी वस्तु आ पर्चेस की दियाने credit transaction है being goods purchased at 20% trade discount I think this concept is clear net let's move ahead yes लोग जी discount दी गल हो रही है दूसरी टाइब दा discount है cash discount firstly we should know that what is cash discount the reduction allowed to customer or debtors to incurs them to make payment earlier debtors को नों देने जिनों उसी कदे वस्तु आउदार वेच यांसी या उदार लेना चांदेने असी उनों cash payment या जल्दी cash payment करन दे ली incurs करन दे ली तांकि यो जल्दी payment कर सकन जो उस time discount जा उस amount दे विचे reduction किती जान दी है कमी किती जान दी है that reduction is not as cash discount if firm दे ले loss हों दे जो अलाओ कर दी है ते revenue जा income हों दी है the person who is getting जिसनों a discount मिल दा है तां यदि journal entries की हो गया जस्ट माल लो असी cash discount अलाओ की था किसनों अलाओ की था असी माल लिया कि हो सड़ा जिस वक्ति तो असी पैसे लेने सी मोहन सी हो पैंट्रिस की हो सकते ने इस केस दे वीच cash account debit उस तो सनू cash receive होएगा discount allowed account debit that is the concept I want to say cash discount जो है books दे वीच शो किता जंद है इसका लूप पकड़ो trade discount books दे वीच शो नहीं होंदा जो वसी original entry books साड़िया ने जदों की cash discount नो असी जर्नलाइज कर दे हो यह शो कर दे या इत्यान रख्यो जदों वसी cash discount allowed कीता है this means a loss loss हमेशा की होंदे ने debit त्यान ना लेको ताहीं यह थे discount allowed या discount account यह नों debit किता है that is a loss loss हमेशा की होंदे ने debit एत्यान रख्यो भी इसका लूँ that is a loss है वी साड़ा है business दे वीच उस तो बाद transaction देखो कि normal transaction बनगी cash discount allowed कीता है allow means असी साड़ा कोई debt रहा हो तो payment लेनी सी उन्हों incurs कीता है जल्दी payment करते है असी उन्हों discount देता then he paid the amount उन्हें जिनना amount सा अनूपे करेगा that is cash real account cash comes in discount allowed कीता business नों loss है also ज़्यापी mohan's account means एते कोई वी नाम आ सकता है जुरूरी नी mohan असी मन्यासी की let it may be mohan तो mohan account means साड़े debtor दा name है जिस तो असी पैसे लेने नहीं जी असी उन्हों पहला जो साड़ा debtor है payment लेन वाली है कि बेसिकल आलते हां दिमाग से रखना जरूरी है cash discount जो तो अलाओ कर दे हैं जो अलाओ कर दा है ओदे लिए loss है जिसनों मिल दा है ओदे लिए profit है profit की में वस्ता दाओ देखिए if cash is received cash discount is received not cash it's if cash discount is received किस तरह किस तो सीफ किस cash received आओ इसनों देखिए let from Sonia मालो Sonia तो सानू cash discount मिलेगा Sonia तो cash discount क्यों मिलेगा क्योंकि Sonia साड़ी creditor हो सक दी है जी में इदर मोहन साड़ा debtor सी Sonia साड़ी creditor हो सक दी है creditor हो हुँद है जिसनों असी पैसे देने Sonia ने सानू लिए और करन दे लिए अपने वल के जल्दी असी cash payment कर दी उन्हें सानू एक लालच दीता that is discount ता उस हालत दे वीच नो Sonia ने Sonia नो असी payment Sonia ने क्या भी सानू लालच को ता Sonia नो जो दो असी payment के थी Sonia is the receiver personal account है ए तुसी चंगी तरह जाने हो Sonia या कोई भी creditor जीदा भी नाम होवे account debit cash business जो जा रहे है to cash account to discount received ए बिजनस दे विच income होई है इंकम हमेशा क्यूंग याने credit so ए दोनों credit होगे तो Sonia account की होगी debit जिनना ए अमाउंट है और ना अमाउंट एदना दोना तोटल होएगा इसा नूँ पता है double entry system दे वीच डेविच डेविच दे credit ब्राबर next move है example of cash discount or discount received अपा example लेगे चालते हैं तिलक और 5000 तो रमन तिलक ने रमन नूँ 5000 पर देने सी he paid the amount before due date due date तो पहला देते है received 5% cash discount ते हो नूँ 5% cash discount मिलिया समझ लगया असी तिलक दे परपस तो देख रहे हैं तिलक नूँ discount कि है receive है क्योंकि तिलक ने payment पहला करती रमन नूँ रमन अकाउंट डेविट रमन रसीवर है तिलक दी बुक्स देख रहे हैं तिलक दे point of view तो मल लो असी ते लक है असी रमन नूँ payment की थी रमन कोन रसीवर है पेमन रसीव करन वाला रमन जगाउंट डेविट 5000 cash business चों जा रहे है discounts आनू मिले है 5% कि मैं calculate करना है तुसी जानने हो amount 5000 रसी हो देते 5% cash discount calculate किता था 250 रूपीज आ गया net amount पे एक इना किता 4750 cash business चो 4750 आउट गोइंग है बाहर चला गया credit करता cash उस तो बाद discount received 250 जिनना amount credit 5000 होना ही debit यह है discount receive देखेस दे वीच ते आओ हुँ नेक्स जी के example लगने है इस concept नूँ होर क्लियर करने लिए एक्जामपल हो cash discount discount allowed received नहीं जो दो आसी allow करिये के दी example लगने है same तिलक लगने तिलक और रुपीज 5000 तो रमन he paid the amount before due date and received 5% cash discount हुन अपर रमन दे परपस दो सोचने है same transaction है त्यानला सो चोथे मैं तिलक दे point of view तो सोच जैसी जड़ी चीज तिलक दे लगी profit सी रमन दे लगी क्योंकि because रमन इस allowing the discount रमन दे लगी यह loss है loss अनु पता है nominal accounts हमेशा कि उन्दे ने debit हुन रमन को cash आया है what comes in debit तिलक न और तिलक न करजाई सी रमन दा पांच जार दी payment कानी सी ता क्या discount अलाओ है रमन ने तिलक नो discount अलाओ किता cash account दे डिसकाउंट अलाओड अकाउंट है भी ते पैसे देन वाला को ने परस्टनल अकाउंट तिलक अकाउंट तिलक नों सी credit करता विकाउज इट इस आ गिवर गिवर दा अकाउंट की हुन दा हमेशा credit transaction मेरे कल दा क्लिर है विल्कुल calculation की में हुई याने ओल्रडी तुसी पीछली transactions दे सकते हो ओधे किसी discount सब्सक्राइब को अर्शीर सी यह थे discount allowed है यस यह सब्सक्राइब हो ट्रेट डिसकाउंट ते कैश डिसकाउंट दा चेक लिएर नहीं पिछे जाओ थोड़ा जाओ दुवाला चेक करो इना ट्रांजेक्शन दो मैं इक मन के चाल रहा है कि तो अनुह हुन रियल नॉमिनल ते पर्सनल अकाउंट दे वारे कोई डाउट नहीं है नेक्स वान टे दोनोग अकाउंट दोनोग ट्रांजेक्शन नुह मैं कंपरीजन करके दिखा आया है वैं तो उसी देख सकते हूं एक ट्रांजेक्शन ए है जित्से बिजनस दे वीचे कैश रसीव हो रहे है रमन नो डिसकाउंट लॉस है कैश अकाउंट डैविट डिसका करन वाला है किनूं पेमेंट किती है रमन नूं रमन इस दा रसीवर रमन ज़काउंट दैबिट कैश बिजनस चो आउट गोईंग एक क्रेडिट डिसकाउंट रसीव्ट मिले है तेलेकुन प्रापत होया डिसकाउंट इसा इंकम क्रेडिट होएगी 250 एक लिए बिंग कैश प सब्देने वी अपां हर पहलों जानगी है चा किस रहां गोड्स परचेज प्राण सुधीर 10,000 ते यहां गोड्स परचेज की ती हैं 5% डिसकाउंट 10% कैश्ट डिसकांट त्यानना ुद्दिसकाउंट एट र कियां ट्रेट डिसकाउंट मैश दिसकाउंट बहुत हार कर 9500 ते नेट पर्चिज 9500 ते गोड़ पर्चेस कितिया ने सान्य लोग पथा पर्चेस अकाउंट डेविट यह ने गोड़ यह ने कैश के निभेमेंट की थे फिर कैश पेमेंट देव रही होने की किता पलड डिसकाउंट आसी शो नहीं करना होदा ताहीं 9500 दिखाया है पार्चेस यह मैं पहला के जोकरेट डिसकाउंट आसी शो नहीं कर दे जो आँजनल एंट्री बुक्स ने उस्तों बाद आजो कैश डि करांगे जो नेट पर चेज आई या उदे उपर है जो अमाउंट एक्षिल उस तरहीं पे वल सी 9500 टैन पर सेंट कैश डिसकाउंट 950 रूपीज हो गया इस नेट अमाउंट थे जो नेट पर चेज है यह तियान रख्यो नेट कैश पे किना है फिर 9500 रूपी नाइन क्याने पैंघ के 8550 पर कैश बिजनस चुजा रहे है लिगाए है तो इस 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 लेसे लिए सबसार्स ग्रंस्यान पर ड्रेट पिशनस माईन calculate करांगे फिर जो नेट अमाउंट है वो कैश ज्यादा पे होएगा या रसीव होएगा नेक्स्ट वाण इंटरस्ट वने कैपिटाल हो रगोंसेट सब्सक्राइव इंवेस्टमेंट म क्या ब्वाइद अनर इसोगों ब्लति है और यह daras Capital वदी जान दिया Capital बिजनस दी लाइविल्टी यह पर्सनल अकाउंट नो रिपार्जेंट कर दिया पर्सनल अकाउंट या लाइविल्टी इंक्रीज होंदा मतलब क्रेडिट ते इंट्रस्ट अन कैपिटल बिजनस था अग्स्पैन्सिज है इत्यान रखेंट यह उन्दने डैबिट मेरे खाल कॉंसेप्ट काफी क्लियर एक्जामपन ला लेकिए टैन परसेंट इंट्रेस्ट काल फूर लाग दि 것으로 लॉट तौन अबन गया मेंडूबने क्रेचàn, प्रिक्रेच अग्देबने में रॉटत कालेटunu knocking लोडल वोगिragen मं बॉट जानूंन गी इंग्रीज फिलेड आं सब्सक्रेची हैं assasus cat विइंक 10% interest on capital आलाओड 10% interest आलाओ कि थै ये सी ट्रांजेक्षन interest on capital थी एक होर एंग्जाम्पल लेख याप interest on capital थी थांकि बल्कूल बख्का काम अवसोंगे प्रवाइब 5% परशेंट तो दी प्रोपरियोर्श्टर ओन इस capital of 1 lakh prospects maalak ओनर ओनर खेल ठींक लग थी 5,000 expenses that debit हो गया capital increase होगी capital 5,000 to capital account capital account असी क्रेइट करता 5,000 being 5% interest on capital provider 5% interest provide करता जो अनली interest on capital पे नहीं किता जांदा एक capital चापिटल एड हो जिए है clear interest on drawings drawings क्यों अमाउंट goods और worth of kind जो काइंड मतलब वस्तुआ दे रूप चो सकता है वस्तुआ या पैसे दे रूप देवी जड़ा amount business देवी जो विड्रा कीता जांदा है business देव नर दे दोबारा उनों उसी drawings कहने है जो दो business जो पैसा विड्रा कर रहे है जिस तरह capital दे उते इंट्रस्ट दीता जांता है drawings दे उपर इंट्रस्ट बिजनस चार्ज कर दे लंद है ता इंट्रस्ट जो तो business नो मिल दा बिजनस दे लई यह income होंदी है जिनना इंट्रस्ट ओन ड्राइंग्स होएगा और नी capital डिक्रीज हो जन्दी है एक गलत्यान रख्यों और नी capital कट जन्दी है एक्जामपल लेकर चालते हैं पहले हम बाढ़ लिए means interest ओन ड्राइंग means the interest charged by the firm on the amount और वर्थ ओफ काइंड विद्रान बाइदा ओनर वर्थ ओफ काइंड दा मलो उस मुल दियां वस्तों जिन्ने दी भी विद्रा कितियां बाइदा ओनर उस दे उपर जो interest चार्ज किता है और वर्थ इंट्रस्ट ओन ड्राइंग कहने है it is a gain for business so gets credit business लेक गेन है इसलिए इंट्रस्ट ओन ड्राइंग क्रेडिट होन दै नॉमिनल अकाउंट दे विचे से जानने है चार्ज फोन अग्वाश्बर प्रपृारईट्र प्रपृार्स्ट तो चार्ज किता है जान दा है so capital around drying account debit देविट का इंटरेस्ट चार्ज्ज फ्रों प्रपाइटरेंग रूपी 600 मानलो 600 आंटरेस्ट चार्ज गितां एंट्टरी फिट्राइंग शोग ओरो या कैपिटल ज्योंकि ड्राइंग ने भी जे त्यांनल अपान्चे तो अग्ये वदांगे final एकाउंट देवल ज्यांग ने भी capital नो decrease ही करना होंगा है ड्राइंज लिखो या capital account लिखो capital decrease हो रही है ता capital account नो debit करी charity or donation as goods or cash charity भी दान करना है चलो जी आओ उपंगल करी charity or donation account donation की है दान किया है किसे दी help करना business दे वीचों जो तो किसे नो दान दिता जानता है और जिरूरी नी cash होबे goods भी हो सकती आने business नी आँ कपड़ा सी कपड़ा दान करता that is goods कपड़े दा वेबारी कोई एक sweet shop है ता होना ने अपने मिठाई दा डबा किसे नो दान देता भी लावी तू खाल है that is also charity दान donation so donation or charity can be as a goods or cash ट्राजेक्शन की होगी charity donation business expenses nominal account सारा नो गदा nominal account सारे खर्चे की होने डबिट charity donation account debit to cash account और जे cash payment किती जान दी है एत्यानल सोने हो जे cash payment किती जा रही है cash account जे goods दीतिया जान दी आने donation दे वेच ता purchase account credit होनदा है otherwise purchase account debit होनदा है जो तो goods purchase किती है जान दियाने क्योंकि ये sale था है नी फिर वो goods देडिया पर्चेज किती है जो बाहर जा रही है ने ताउधा टांकी होनदा है purchase debit हो ऐसे जो दो goods नो purchase की था जो दो goods नो असी है जो donation देता था purchase account credit means उनने amount दिया goods purchase चो कट गिया है क्लियर जे cash payment हो रही है था cash नो credit करांगे cash going out जे goods दे रूप दे विच donation दिती जा रही है था purchase नो credit करांगे एक्जामपल देखिए गेव अभे एस donation रूपी 700 लोजिक cash payment करती donation account debit to cash donation expenses are cash going out 700 700 being cash given as donation charity charity वी दान ही है second देखिए गेव गुड्स वर्थ रूपी 300 and cash रूपी 100 as charity goods वी देती है 300 रूपे मूल दिया 100 रूपे दा cash charity दान दे रूप दे विच देता charity business दा expenses हो गया charity account debit to purchase account क्योंकि goods देती हैं सी 300 दिया cash account क्योंकि cash देता सी 100 दा 3 plus 1 total charity किन्या हो गया 400 being goods and cash given as charity that is a narration concept is clear i think so students today's video i think the concept is quite clear now अज तोड़िनाल गल की थी के cash discount trade discount असल की ने तेना वे साड़ी books दे विच दे रिकॉर्डिंग की में हों दी है इननों किस तांग देना treat किता जम्द है फिर साड़ा treatment सी regarding interest on capital interest on drawing similarly i have discussed here in today's video is about the charity or donation charity and donation दान जेकर देना है वस्तों दे रूप चेश दे रूप दे विच ओदा accounting treatment की है असी मन मर्जीना दान नहीं दे साथ है क्योंकि business देविच सिंगल पाइदा भी हिसावताव रखना जरूरी भी हुंद है so i think the all the concepts are quite clear if you have any concern then please give your suggestions or questions in the given comment box of this channel ति मैं कोशिश करांग अगली video दे विच जाओ ते comment दे तोड़ा जवाब देके तोड़े concerns नो कि ते address कर सकां let's wait for another video i will be here till then thank you very much कर दो